लुट गई है मिट गई कैसा हुआ नसीबे दिल तडप तडप के रहे गया क्यूं हुआ सिरे दिल फिल कभी तो मिल या तीम दिल से तुम जो मिला जुदा हुआ कैसा रोग दे गया हो सकाना चतलक कोई भी करीब दिल या तीम दिल से तुम या तीम दिल से तुम ऐसम में आसया को डूण रेती मगर वह तो कहीं नहीं है उबन कहीं बाहर गई हों चोड़ो उपनसी मेरी बेटी किस्ट खत्रे में ह theo अगर करИम को कुछ भी हुआ ना तो मैं तो मैं तुमें मार डालूंगे आसया कि जांतसे मार डालूंगी यामली अभी तक जिंदा है और हस्पताल में है अब तुम मेरी पात ध्यान से सुनो यामली का काम चलती से खत्म करो मैं उससे प्यार करता हूँ सुना तुमने मैं उससे प्यार करता हूँ आर्जू करीम सर लगता है ये मर गया ये नहीं हो सकता ये नहीं मर सकता इवराहीम नहीं मर सकता अफिसर्स कहा हैं तुम लोगों की वज़ा से एक शक्स की मौत हो चुकी है जब मैंने तुम लोगों को कहा था कि यहीं पर रुको तो क्यों गए आर्जू आर्जू ये गिर गई है कोई डाक्टर को बुलाओ स्टेजन लेके आओ जल्दी आर्जू पिछ आड़ो आर्जू आके खोलो आर्जू आर्जू हेलो आगा यामली मर चुका है इस बार पूरी तसली से मारा है उसे हस्पताल से निकल आया हूँ आ रहा हूँ मैं मतलब कि ब्यान देने से पहले ही उसको मार दिया हाँ बहुत खूब बहुत खूब अब तुम फार्म हाउस में आ जाओ मरियम का जनाजा भी तो करवाना है असिया तुम निचे क्यों आ गई थोड़ा आराम कर ले न था मुझे आपसे कुछ बात करनी है क्या बात करनी थी अच्छा चलो करो मैं मैं ये नहीं कर सकती क्या नहीं कर सकती आसिया मैं आपको वारिस नहीं दे सकती मैं आसीन साइबा को धोकर नहीं दूँगी ये वक्त ऐसी बातें करने का नहीं आसिया ये ही वक्त है मेरे लिए इससे बेतर वक्त नहीं होगा जिसने अपना सब कुछ खो दिया हो उसके लिए सही और गलत वक्त माइने नहीं रखता इससे तो अच्छा है कि मैं मर रही जाओ खाला की तत्वीन के बाद मैं यहां से चली जाओंगी तुम कहीं भे नहीं जा सकती तुम्हारे लिए इतने सालों से मैंने क्या-क्या नहीं किया और अब तुम आकर कह रही हो कि तुम चा रही हो देखें आपने जो मुझ पर इसान के हैं मैं उसके बदले अपनी जान भी दे सकती हूँ बगर जैसा आप चाहते हैं वैसा नहीं करूँगी आसिया यह मत भूलो हमारी डील हुई है मैं बस यहां से जाना जाती हूँ तुम कहीं भी नहीं जा सकती कहीं भी नहीं बच्चा कैसा है आर्जू की हाला तब बिल्कुल ठीक है बस थोड़ी सी चोड लगी है इसे बच्चे का कुछ कह नहीं सकते क्या मतलब वो आपका बच्चा आपका बच्चा बिल्कुल ठीक है करीम साहब ठीक है डॉक्टर इनके गिरने की वज़ा से इनकी बहुत ज़्यादा कियर करना होगी आपको अब इनका पहले से ज़्यादा ख्याल रखेगा ठीक है ठीक है सुन लिया तुमने क्या कहा डॉक्टर ने तुम्हें तो अपने पाउं पर भी खड़ा नहीं होना था मैं जा रहा हूँ घर जाकर आराम करो तुम करीम कहां जा रहे हो तुम्हें क्या अर्जू मुझे इस हालत में छोड़कर तुम उस लड़की के पास जा रहे हो हाँ तो उस ही के पास जा रहा हूँ करीम मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ देखो मैं माँ भी बनने वाली हूँ मेरे पास रहो तुम हमारे बच्चे का कुछ तो ख्याल करो मत जाओ उसके पास रुक जाओ आर्जू डॉक्टर की बात सुनी आराम करना चाहिए तुम्हें असिया बेटी यह क्या करना चाहिए असिया बेटी यह क्या करना चाहिए कर रहे हो तुम मैं अपनी चीज़ें इकठी कर रही हूँ खाला की तद्वीन के बाद मैं यहां से चली जाओंगी क्या मतलब तुम्हारा के चली जाओंगी आसिया तुम मेरे पास मर्यम की अमानत हो देखो मेरी जिमेदार ही हो तुम बेटी देखो बेटी मेरी बात सुनो आप मुझे मजबूर मत करें आप समझ क्यों ने रही हैं इतना सब होने के बाद मैं यहां नहीं रह सकती हूँ बेटी अकेले कहां जाओगी तुम कहां रहोगी और इन लड़कियों को काम कौन सिखाएगा आसिया उनके बारे में भी तो कुछ सोचो आप सिद मत करें मेरा यहां से जाना सब के लिए बेटर होगा ठीक है अगर तुम जाने का फैसला कर रही चुकी हो तो बशीर तुमारे लिए रहने का कोई इंतिजाम कर देते हैं अगर तुम चाहो तो वहाँ पे रह ले ना नहीं आसियन साइबा आज तक आपने मेरे लिए बहुत कुछ किया है कोई गलती हो गयो तो माफ कर दीजिएगा मेरी बेटी कोई गलती नहीं तुम मेरी प्यारी बेटी हो मगर यह सब ठीक नहीं के तुम जा रही हो आसिया आस्या करीम आस्या अब तुम यहां के लीने आये हो चलो हम जा रहे हैं करीम छोड़ दो मुझे तुम मैं नहीं जाओंगी चले जो यहां से शादी कर लो मुझसे आस्या बहुत चाहता हूं तुम्हें आस्या तुम शादी शुदा हो और तुम बाप बनने वाले हो चले जाओ यहां से अपनी बीवी और बच्चे के पास चले जाओ आस्या मैं अपने बच्चे को नहीं छोड़ूँगा मगर मैं अर्जू के साथ नहीं रह सकता मैं तुमसे प्यार करता हूं आस्या आजाओ मेरे साथ शादी करलो मुझसे आस्या चोड़ो लड़की को मेरी बात सुनो आस्या को मैं अपने साथ लेकर जाओंगा मुझे मजबूर मत करो कि मैं तुम पर गोली चला दूँ आस्या कहीं नहीं जाएगी यहीं रहेगी चले जाओ मेरे घर से करीम जाओ यहां से तुम्हें लेकर ही जाओंगा बेटा बशीर तुम ऐसा नहीं कर सकते बशीर मैंने कहांगे तुम ऐसा नहीं कर सकते बशीर यह आखरी मौका है तुम्हारे लिए मैं आस्या को लेकर जाओंगा तुम मुझे धंकी दे रहे हो जबरदस्ती तुम इस लड़की को अपने साथ नहीं ले जा सकते अब चुप करके चले जाओ यहां से बशीर मैं आस्या को कहीं नहीं जाने दूँगी तुम करीम को छोड़ दो आस्या मेरे साथ ही जाएगी आस्या यहीं रहेगी बस कर दो क्या कर रहे हो तुम दोनों एक तरफ मेरा बेटा खड़ा है और दूसरी तरफ शहर बेटी आस्या अब तुम ही इन सब को रोग सकती हो फैसला करो जल्दी प्लाव कर दूसरी औरली आस्या मेरे हाल मेरे मेरे हालम तुम कर दो दूस्थाएगाएगा है और दूस्या बेज़ँ एड़ा च्टाफभा प्लावाएग धुम कर दूस्या मैं हर सूरत रुपना होगा अगर कोई और कदम उठाओगी तो वो तुम्हारे लिए ठीक नहीं होगा आस्या मैं तुम्हारे लिए जान भी दे सकता हूँ हमेशा तुम्हारा ख्याल रखूँगा अगर आज भी तुम मेरे साथ ना आई तो मैं कभी वाफिस नहीं आऊँगा फैसला तुमने करना है अस्या एक बार फिर सोच लो करीम मैं भी तुमसे प्यार करती हूँ मगर खुदा के लिए ऐसा मत करो इसका प्यार तुम्हारी जान ले सकता है आस्या यहां ही रुको मेरे साथ आओ आस्या मेरे साथ आस्या मैंने कहा इधर आओ आस्या मेरे साथ आओ हम शाती करेंगे और फिर हम साथ रहेंगे आस्या सोच लो बेटी अगर तुम यहां रुकना चाहती हो तो रुक सकती हो जो भी फैसला करो बस अपने दिल की सुनो मुझे मालूम है आसीन साहिबा अगर मैं यहां पर रही तो सबसे ज्यादा तकलीफ आपको होगी इसके मैं नहीं चाहती कि आपके साथ बुरा सुनोख हो मैंने फैसला कर लिया है कि यहां ही रुकोगी मैं करीम के साथ जाओंगी सूच लो यह सिर्फ तुम्हें तकलीफ ही देगा तुमने सही फैसला किया मैं तुम्हें इक विया केला नहीं चुरूंगा मैं तुम्हें इक विया केला नहीं चुरूंगा मेरा नाम भी बशीर है मार डालूगा मार डालूगा सबको मैं बशीर हूँ हेलो आगा हामित मेरी बात आपको और से सुनो हम कबरिस्दान जा रहे हैं करीम आसिया को अपने साथ लेकर यहां से चला गया है आसिया यह भूल गई है कि उसने मेरे साथ डील की थी अब तुम आफिसर को मारने के त्यारी करो हामित जी आगा ठीक है वो आफिसर आसिया को मुझे से चुड़ा कर ले गया है मैं उसको कभी भी जिन्ता नहीं छोड़ूँगा तुम उस आफिसर के टुकडे टुकडे कर दो ठीक आगा आप फिकर ना करें मुझे अकिला क्यों छोड़ गई है खाला खाला अपने मुझे अपनी बेटी की तरह पाला अपने मुझे अपनी बेटी की तरह पाला खाला जान मैं आपके बगएर इस दुनिया में अकेली रह गई हूँ खाला आपके बगएर मुझे अपने बीटीों की तरह कौन प्यार देगा खाला जान मैं एक बार भी मा के शफकों से नहरूम हो गई हूँ आसिया बेटी खाला जान आज तुम मरोगे तुमारी मोट सिर्फ मेरे आटों लिखिया करीम भूम करो खाला जास बाला आव आशीन खर चलते हैं तुम्हारे तब यह ठीक नहीं लग रही आपके किस-किस बात को याद करो खाला जो चाहिए था वो दिया त्यास लगे तो पानी पिलाया हमेशा प्यार से खिलाया आपने मुझे इस दुनिया में कभी को गम नहीं देखनी दिया खाला मुझे अकेला चोड़कर क्यों चली गई क्यों चली खाला हमेगे से जियोंगी खाला अस्या पेरी तरफ देखो मैं हो ना तुम्हारे साथ हमेशा साथ रोंगा डरो मत चलो अस्या खाल ष्या हमेशातम करें चली खाला हक MRW प्रेरह खाला हमेशाने और खाला मुझे क्यों छोड़ गई किया कि खाला मुझे क्या थे खुआ है ही थाला मुझे क्या थे खुआ के ख्याओ? झाल लवत राम वाद है अगर इसी वक्त फार्म हाउस वापस नहीं आओगी तो ये मैसिज हेड आफिस दे दूँगा तुम्हारा करीम भी तुम्हें बचा नहीं पाएगा मेरी बात सुनो हम एक नई सिंदगी शुरू करेंगे सब ठीक हो जाएगा तुम मेरे साथ खुश रहोगी तुम्हारी आँखों में कभी आँसु नहीं आएंगे करीम सब कुछ ठीक हो जाएगा ना अगर हम साथ रहेंगे तो सब कुछ ऐसा ही होगा मैं वादा करता हूँ करीम मुझे कभी भी अकेला मत छोड़ना नहीं छोड़ूँगा असिया कभी नहीं छोड़ूँगा हमेशे साथ रहेंगे वादा करो वादा आसिया और करीम इंशालला बहुत खुछ रहेंगे मैं उन दोनों का ही सोच रही हूँ दोनों ही होलाद है मेरी आसिया ने एक गलती की है और मुझसे पुछे बगएर ही फैसला किया है अब इंतसार करो और देखना आसीन मुझे थोड़ी देर के लिए अपना फोन देना मेरी बैटरी खत्म हुए है एक बहुत एमर्जेंसी कॉल करनी है बहुत शुक्रिया तुम्हारा अब तुम्हारे आसु कभी नहीं बहेंगे आसिया अब बस मुस्कुराओगी तुम तुम्हें मैंने एक वीडियो मैसिज सेंड किया है उसे देखो फिर जाने का फैसला करना मैंने अपनी खाला को मार डाला और मैं कातिल बन गया हूँ आसिया क्या हुआ किसकी कॉल थी आसीन साहिबा की अगर इसी वक्त फार्म हाउस वापस नहीं आओगी तो ये मैसिज हेड आफिस देदूँगा तुम्हारा करीम भी तुम्हें बचा नहीं पाएगा क्या है अजय का वा है अजय के अजय को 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 अजय क आस्या क्या हुआ है तुम्हे मैं तुम्हारे साथ नहीं जा सकती खुदा के लिए कोई सवाल मत पूछना आस्या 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 क्या पागल हो गई हो तुम कहा जा रही हो हमारे बीच कोई गलत वहमी थी अब मुझे पता चल गया है मैं नहीं जाओंगी क्यों तुम मुझे प्यार करते हो यह कैसा सवाल है क्या कहना चाहती हो तुम तो फिर तुम चुप हो जाओ उससे कोई सवाल मत करना करीम तो मुझे समझने की कोशिश करो नहीं समझना मुझे मैं भी आ रहा हूँ तुम नहीं आओगे देखो मुझे वापिस जाना है अभी और इसी वक्त तुम वापिस बशीर के पास जा रही हो ना मैंने कहा ना सवाल मत पूछो पूछूंगा अभी फैसला करो यहां तुम मेरे साथ हाओगी या उस बशीर के पास जाओगी मैं वापिस जाओंगी मैं तुम्हें कुछ नहीं समझा सकती बस मुझे वापिस जाना है चली जाओ मैंने कहा चली जाओ मैं आप लाओंगी मैं तुम्हें ध लूख वाओंग परना हाँ झाल जो झाल झाल आज के बाद हैवानों के साथ रहोगी फिर तुम्हें पता चल जाएगा सब है जड़ जय को यु खे जाएगा है है बाद है ऑो वह जय है टोित अटो है करीईम करीम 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 चोड़ो मुझे वे कि चोड़ो मुझे चोड़ो सुना नहीं तुमने उल्हे जाने दो करीम करीम दम्ची को बैठो जल्दे इस दवा तुम मेरे हातों से नहीं बच सकते करीम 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 यकास यार यह यदूए यवार्ट यविश नहीं थाइ झालव प्राफ़ एक प्राफ़ इता है यह इसके साथ ही यहां कैसे आ गए कमाडर, कमाडर आप ठीक है ना कुछ नहीं हुआ ठीक हूँ तुमने मजे कैसे डूड़ा कमाडर आपके आने के बाद मुझे रहा नहीं गया इसलिए मैं आ गया वहाँ सिया बहुत ही इस संग दिल निकली तुम तो कमाडर, आपके साथ यह किस ने किया किस ने किया होगा हाँ, वशीर ने किया है ठीक है कमाडर चलिए भी अभी सबक सिकाते हैं उसे नहीं अभी नहीं इबरहीम इतनी आसान मौत नहीं दूँगा नहीं से पहले उसे हिसाब देना होगा कमांडर मुझे आपकी फिकर हो रही है आखिर अप करना क्या रही है उसने जो कुछ मुझसे छीना है एक-एक करके वापिस लूँगा चलो इबराहिम चलते हैं चोड़ो मुझे मैं कैती हूँ छोड़ दो मुझे छोड़ो तुम लोग जाओ मैं आज तक तुम्हें यह नहीं समझा सका के तुम सिर्फ और सिर्फ मेरी हो लेकिन अब तुम समझोगी तुम मेरी बीवी हो मेरे लिए हो तुम सर्फ मेरे लिए आज के बाद तुम जो भी कदम उठाओगी सो जो समझ कर उठाओगी सुन रही हो तुम आसीन सहीब आपका फॉन कहां पर है मैं ले आता हूँ नहीं नहीं तुम रहने दो तुम्हें नहीं मिलेगा फॉन मैं ले आती हूँ ठीके मैं ले आता हूँ तुम मुझे मेरा वारिस दोगी जो बेटा मुझे आसीन नहीं दे सकी वो तुम दोगी मैंने सर्फ इसलिए तुम से शादी की है कैसे हो सकता है कैसे कैसे हूँ कैसे हूँ कैसे हूँ कैसे हूँ अभी हवेली लेकर चलो मुझे करीम को मत मारो देखो उसको कुछ मत कहना मैं तुम से क्या बात कर रहा हूँ और तुम्हे अभी भी करीम की पड़ी हूई है मैंने तुम सिंसानों जैसा स्लूक किया चलो उठो आज के बात हैवानों के साथ रहोगी तुम्हे पता चल जाएगा सब किदे लेकि जा रही हो मुझे किदे जिस जगा के तुम लाइक हो हाँ इबरहीम बशीर की बीवी का नंबर लाकर दो मुझे मैं इंतजार कर रहा हूँ जी मतलब क्या आपकी अम्मी का जब तक तुम मुझे पेटा नहीं दोगी तब तक इन हैवानों के साथ रहोगी और मैं भी तुमसे हैवानों जैसा सलूक करूँगा हैवानों जैसा समझी तुम आरजू होस्पिटल में है उसमें खुदकशी की कोशिश की ये क्या कह रहा तुम कहा रहा तुम कितने पैसे चाहिए